Welcome you all on YouTube channel smart exam preparation में drsatyendratripathi. दोस्तों आपको बता दूं कि आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है उन सभी लोगों के लिए जो लोग भी जो है phd करना चाहते हैं। दोस्तों ये बहुत सारे सब्जेक्ट्स में जो है यहाँ पे वैकेंसीज आई हुई हैं। हमको लगता है कि लगभग लगभग जो है हर सब्जेक्ट में जो है वैकेंसी आई हुई है। दोस्तों ये जो है एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी का ये फॉर्म है और दोस्तों ये जो है छत्तीसगढ़ में यूनिवर्सिटी है। दोस्तों हम बता दें आपको सबसे पहले कि ये जो है उन सभी फ्रेंड्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट ये एप्लीकेशन फॉर्म है जिन लोगों के पास नेट या जेआरएफ नहीं है। दोस्तों यदि आप आपके पास जो है नेट या जेआरएफ नहीं है फिर भी जो है यहाँ पे फेलोशिप यहाँ पे प्रोवाइड की जाएगी यदि आप एंट्रेंस एग्जामिनेशन क्वालिफाई करते हो और यदि एंट्रेंस एग्जाम क्वालिफाई करके देन आप वहाँ phd admission लेते हो phd में, तो आपको जो है पर मंथ जो है एट थाउजेंड रुपीज़ जो है आपको प्रोवाइड की जाएगी। तो दोस्तों और एक और इंपॉर्टेंट बात आपको बता दूं कि यदि आप हमारे YouTube channel पर जो है फर्स्ट टाइम आए हो तो चाहे तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के नीचे आप देखेंगे रेड कलर से सब्सक्राइब लिखा होगा, उस पर आप यदि क्लिक कर देते हो तो ये चैनल जो है सब्सक्राइब हो जाएगा। साथ ही जो है यदि आप चैनल को सब्सक्राइब करते हो तो बेल आइकन पर जरूर से प्रेस कर दो, जिससे कि इन फ्यूचर जब भी हमको यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका मैसेज आपको सबसे पहले मिल सकेगा और आप उस वीडियो को वॉच कर सकेंगे। तो दोस्तों सब आज जो है आज का वीडियो स्टार्ट करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम लोग देखें यहाँ पे कि सीट्स की बात कर लें कि दोस्तों ये किन किन डिपार्टमेंट्स में जो है कितनी सीट्स यहाँ पे अवेलेबल हैं। जैसा कि दोस्तों ये देख सकते हो, ये सीरियल नंबर वन पे दिया हुआ है कि ये फर्स्ट नंबर पे स्कूल ऑफ, ये सीरियल नंबर दिया है school of studies, name of department और सब्जेक्ट, फिर व्रेट करके दिया दोस्तों, ठीक है। व्रेट का मतलब क्या, विश्वविद्यालय रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट, ठीक है। और दूसरा ये सेकंड इसमें दिया है कि व्रेट एग्जेम्प्टेड, मतलब करने का मतलब कि विश्वविद्यालय रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट एग्जाम्प्टेड, मतलब कि जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन हो रहा है विश्वविद्यालय का उस आ, उसके टेस्ट से जो है जिन लोगों को मतलब टेस्ट देने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। और उसके बाद टोटल सीट्स दिया है और सब्जेक्ट कोड दिया हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग यदि आर्ट्स की बात करें तो आप देख सकते हो यहाँ पे कि इंग्लिश एंड फॉरेन लैंग्वेजेस में जो है यहाँ पे टोटल सीट जो है थर्टीन सीट्स है, मतलब तेरह सीट है, ठीक है। इसमें आप देख सकते हो तो दोस्तों जैसे व्रेट ये V R V R E T, जैसा कि मैंने बताया कि विश्वविद्यालय रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट और दूसरा V R E T exempted, ठीक है। तो दोनों दोनों केस में आप देख सकते हो दोस्तों कि कितनी कितनी सीटें जो है unreserved O B C S C S T में जो है अवेलेबल है, ठीक है। तो आप अपने अकॉर्डिंग जिसमें भी आप एप्लीकेबल हो, आप एलिजिबल हो, आप उसके अकॉर्डिंग उसमें देख लें। और दोस्तों हम लोग केवल जो है डिपार्टमेंट्स की और टोटल सीट्स की बात करेंगे, ठीक है। आप अपने अकॉर्डिंग इसको जो है एक बार देख लेना। तो दोस्तों आप देख सकते हो यहाँ पे कि आगे यदि हम लोग बात करें कि journalism journalism and mass communication की यदि बात करें हम लोग तो यहाँ पे जैसा कि सीट्स दिया हुआ है कि टोटल जो है नौ सीट है। लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस की बात करें टोटल जो है चार सीट है। हिंदी में एक सीट है। फिजिक्स ये सॉरी फिजिकल एजुकेशन में तेरह सीट है, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में जो है ग्यारह है। सिविल इंजीनियरिंग में बारह सीट है। केमिकल इंजीनियरिंग में जो है बारह सीट है, ठीक है। और ये जो है इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के अंतर्गत है, ठीक है। जो अभी हम लोग बात कर रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग के बाद से जो है, ठीक है। तो केमिकल इंजीनियरिंग के बारे में मैंने बताया कि बारह सीट है। इंडस्ट्रियल एंड प्रोडक्शन इंजीनियरिंग की बात करें तो इसमें जो है आठ सीट है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग में जो है छः सीट है, ठीक है। अब लाइफ साइंस की बात कर लें हम लोग तो लाइफ साइंस के अंतर्गत जो है जैसे एंथ्रोपोलॉजी एंड ट्राइबल डेवलपमेंट की बात करें तो इसमें छः सीट है, बायोटेक्नोलॉजी में सत्रह सीट है, बॉटनी में पंद्रह सीट है और जूलॉजी में जो है बीस सीट है। देन मैनेजमेंट एंड कॉमर्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे जो है कुछ फ्रेंड्स जो है कॉमर्स के बारे में पूछते रहते हैं कि कॉमर्स में सर यदि PhD का फॉर्म है तो दोस्तों आप सभी लोगों के लिए निश्चित तौर पे बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ आप लोग देखें कि कॉमर्स में जो यहाँ पे पाँच सीट है, मैनेजमेंट स्टडीज़ में जो है अट्ठारह सीट है, मैनेजमेंट में काफ़ी सीट अच्छी है, यहाँ पे अट्ठारह सीट है, ठीक है। अब हम लोग मैथमेटिकल एंड कंप्यूटेशनल साइंस की बात कर लें तो इस डिपार्टमेंट के अंतर्गत देख सकते हो आप computer science and information technology में सी आई सी एस आई टी में जो है सात सीट है, ठीक है। और प्योर एंड अप्लाइड मैथमेटिक्स की बात करें तो इसमें जो है पंद्रह सीट है। अब दोस्तों एनवायरमेंटल साइंस के स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि तैंतीस सीट यहाँ पे जो है ये नेचुरल रिसोर्सेज के अंतर्गत आप देख सकते हो यहाँ पे कि forestry, wild life and environmental science की बात करें हम लोग तो टोटल यहाँ पे दोस्तों जो है तैंतीस सीट है, थर्टी थ्री सीट दोस्तों कम नहीं होता, बहुत ही अच्छी खासी सीट है। तो दोस्तों यहाँ पे आप चाहो तो अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। अब जो है फार्मास्यूटिकल साइंसेस की बात करें तो फोर्टी एट सीट यहाँ पे अवेलेबल है। Then rural technology and social development की बात करें तो यहाँ पे पंद्रह सीट है, ठीक है। अब जो है दोस्तों फिजिकल साइंस की यदि बात करें हम लोग सेवन नंबर जो सीरियल नंबर पे दिया हुआ है कि इसमें जो है केमिस्ट्री की बात करें थर्टी वन सीट है, प्योर एंड अप्लाइड फिजिक्स में जो है थर्टी एट सीट है और इलेक्ट्रॉनिक्स में जो है थ्री सीट है, ठीक है। देन एट नंबर पे आप देख सकते हो यहाँ पे सोशल साइंस में जो है, अब सोशल साइंस के अंतर्गत कौन कौन से डिपार्टमेंट्स दिए हुए हैं, एजुकेशन में जो है उन्नीस सीट है, हिस्ट्री में दस सीट है, पॉलिटिकल साइंस में जो है चार सीट है, सोशल वर्क में जो है बारह सीट है, इकोनॉमिक्स में चौदह सीट है। इस तरह से टोटल यहाँ पे हम लोग देखें तो चार सौ उन्नीस सीट है दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग पहले बात करें कि आखिर ये किस यूनिवर्सिटी का फॉर्म है। जैसा कि मैंने बता बताया चुका है आपको जो है कि ये सेंट्रल यूनिवर्सिटी का फॉर्म है और ये जो है छत्तीसगढ़ में है, ठीक है। ये गुरु घासीदास विश्वविद्यालय बिलासपुर ये छत्तीसगढ़ में है, ठीक है, और सेंट्रल यूनिवर्सिटी है तो यहाँ का ये एप्लीकेशन फॉर्म आया हुआ है दोस्तों, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातों पे जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे मतलब पॉइंट्स हैं उन पे जो है बेसिकली ध्यान दें, ठीक है। तो आगे अब हम लोग डिस्कस करेंगे दोस्तों यहाँ के बाद आप देख सकते हो क्या यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट नोटिस करके दिया कि admission to PhD programme shall be subjected to the availability of the seats and supervisor, ठीक है। मतलब ये जो आपका एडमिशन uh, की यदि बात करें PhD प्रोग्राम की तो ये जो है सीट्स और सुपरवाइजर uh, के अवेलेबिलिटी के ऊपर जो है डिपेंड करेगा, ठीक है। The university reserves the right to full और fill or not to fill any seats any seat and also to alter the nature and number of seats if the circumstances so warrant, ठीक है। कहने का मतलब कि इसमें जो है यूनिवर्सिटी को राइट है कि वो सीट को फिल करे या ना फिल करे, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग एल, हाँ, ये एडमिशन एलिजिबिलिटी की बात कर लें तो जैसा कि बहुत सारे आप देखते हो दोस्तों कि बहुत सारे वीडियोस में हमारे आप देख सकते हो कि एलिजिबिलिटी इन जनरल आप देखोगे कि हर यूनिवर्सिटी में जो है एलिजिबिलिटी की बात करें हम लोग तो वो सेम ही होता है, ठीक है। बट यहाँ पे फिर भी मैं बता देता हूँ आपको जो है कि मास्टर डिग्री के यहाँ पे जो है PhD में एडमिशन के लिए दोस्तों आपको जो है मास्टर डिग्री आपका होना चाहिए और मास्टर डिग्री में जो है एटलीस्ट फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स जो है होना चाहिए, ठीक है।
अब जो है आगे हम लोग रिलैक्सेशन की बात कर लें तो जैसा कि आपको पता है कि ये जो है 55% के जगह पे 50% ये जो है आ, मतलब आ, रहेगा, मतलब 5% का रिलैक्सेशन रहेगा किन किन के केस में, जो लोग एससी या एसटी या ओबीसी मतलब नॉन क्रीमी लेयर या फिर डिफरेंटली एबल्ड कैंडिडेट है उनके केस में, ठीक है। अब दोस्तों आगे हम लोग बात करें कि फॉर रेट एग्जाम्प्टेड, मतलब कि विश्वविद्यालय रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट जो होना है उससे उससे कौन कौन लोग एग्जाम्प्टेड रहेंगे, मतलब जिनको जो है ये एंट्रेंस एग्जामिनेशन नहीं देना पड़ेगा, ठीक है। तो दोस्तों ये तो परमानेंट या रेगुलर टीचर्स जो लोग हैं उनके लिए एक तो दिया हुआ है, ठीक है। तो वो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि वो लोग जो इसमें एप्लीकेबल होंगे वो इजीली इसको पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। अब दोस्तों हम लोग आगे देखें यहाँ पे जो है कि एप्लीकेंट्स, ये थर्ड नंबर पे जैसा दिया ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि applicants who have qualified UGC NET including JRF और UGC CSIR NET including JRF और SLET having own fellowship और GATE teacher fellowship holder GPAT और जेस्ट और RGNF और DST inspire और any such aspirants who belong to this category as per UGC notification for time to time. Okay, कहने का मतलब कि यदि आपके पास इनमें से जो है कोई भी एलिजिबिलिटी है, इन that case जो है आप ही जो है एग्जाम से जो है ये जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन होना है उससे आप एग्जाम्प्टेड रहोगे, ठीक है। तो मतलब यदि आप नेट ये जैसा कि दिया है कि यूजीसी नेट इंक्लूडिंग जेआरएफ, ठीक है, या फिर UGC CSIR NET including JRF और स्लेट, कहने का मतलब कि इनमें से यदि आप कोई भी जो है आप यदि आपके पास है एलिजिबिलिटी देन आप एग्जाम्प्टेड हो गए, ठीक है, ठीक है। अब दोस्तों हम लोग फोर्थ नंबर पे यहाँ पे देख लीजिए, ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि applicants who have successfully completed MPhil from GGV और एनी रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशंस, ठीक है। मतलब ये एमफिल कैंडिडेट्स जो हैं उनके लिए भी काफ़ी एक गुड न्यूज़ है कि जो कैंडिडेट मतलब जो भी स्टूडेंट्स है एमफिल किए हुए हैं, सक्सेसफुली कंप्लीट उन्होंने कर लिया है, आ, वो चाहे जीजीवी से किए हुए हैं मतलब कि गुरु घासीदास विश्वविद्यालय से या फिर किसी अदर इंस्टीट्यूट से भी किए हुए हैं, तो वो लोग भी जो है एमफिल जो, जो किए हैं वो एलिजिबल हैं। आ, मतलब कहने का मतलब कि उनको एंट्रेंस एग्जामिनेशन से जो है एग्जाम किया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे नोट करके ये बहुत ही इंपॉर्टेंट दिया है कि मतलब आप जो है पूरे इसको जो है अच्छे ढंग से जो है पूरा पढ़ लो, आप, आप मिनिमम मिनिमम एलिजिबिलिटी यदि आप जो है फुलफिल करते हो देन सेटिस्फाई हो देन आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करो। और दोस्तों जैसा कि मैं भी आप लोगों को हमेशा कहता हूँ कि आप जो है यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाएँ और वहाँ से जो है नोटिफिकेशन को, एडवर्टीज़मेंट को आप कभी भी जो है डाउनलोड करें, उसको अच्छे ढंग से अपने अकॉर्डिंग भी एक बार पढ़ लें, समझ लें, सेटिस्फाई हो लें, देन आप उस एप्लीकेशन फॉर्म को अप्लाई करें, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करें कि university will admit applicants by a two stage process that is entrance test followed by an interview, ठीक है। मतलब कि ये किसके लिए है कि जैसा दिया हुआ है कि applying against available seats in subjects which shall be filled by विश्वविद्यालय रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट, मतलब ये व्रेट के केस में है जिन लोगों को रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट देना है, ठीक है। तो इसमें किस तरह का जो है पेपर का पैटर्न रहेगा उसके बारे में यहाँ पे दिया हुआ है, जैसा कि दिया है the qualifying marks in the entrance test shall be fifty percent of the total marks, ठीक है।
जो टोटल मार्क्स, जो जितने नंबर मार्क्स का जो है आपका ये एग्जाम होना है उसमें से आपको 50% एटलीस्ट जो है लाना है। और साथ में दोस्तों जो सिलेबस रहेगा उसमें से दिया है, जैसा कि द सिलेबस जो एंट्रेंस टेस्ट का है उसमें जो है 50% आपका रिसर्च मेथोडोलॉजी और 50% जो है ये सब्जेक्ट स्पेसिफिक जो है क्वेश्चंस रहेंगे, ठीक है। अब दोस्तों आगे हम लोग बात करें कि ये जो ब्रेट का जो टाइमिंग की यदि बात करें तो 120 मिनट का ये जो है मतलब होना है एग्जाम, मतलब कि दो घंटे का। और इसमें जो है जैसा दिया हुआ है कि आ, ये there would be a single question paper of hundred marks having hundred multiple choice questions of assessing the subject proficiency and research aptitude of the candidate, ठीक है। मतलब कि ये हंड्रेड मार्क्स के हंड्रेड जो है ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे और इसमें मेनली जो है आपका रिसर्च एप्टीट्यूड और सब्जेक्ट स्पेसिफिक आपका नॉलेज जो है देखा जाएगा, ठीक है। अब आगे दिया है दोस्तों कि the admission shall be based on the marks obtained above qualifying marks minimum fifty percent in weight and in order of merit, ठीक है। कहने का मतलब कि आपको जो है जैसा कि दिया है कि the admission shall be based on the marks obtained above qualifying marks, मतलब क्वालिफाइंग मार्क्स की यदि बात करें तो फिफ्टी परसेंट जो है मिनिमम जैसा कि दिया हुआ है, ठीक है। अब दिया है दोस्तों कि यदि सिलेबस की बात करें तो एंट्रेंस टेस्ट के लिए जो सिलेबस है डिफरेंट सब्जेक्ट की ये एनेक्सर टू करके जो है दिया हुआ है, अटैच्ड है। अब दोस्तों आगे हम लोग बात कर लें कि distribution of marks will be as follow. अब जो है मतलब मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन की यदि बात करें तो जैसा फर्स्ट नंबर पे दिया है यहाँ पे जो है कि marks obtained in weight weight is seventy percent of the marks obtained maximum seven seventy, ठीक है। मतलब कि मार्क्स ऑब्टेन इन ब्रेट आपको जो है वेटेज सेवेंटी परसेंट मार्क्स जो है इसका रहेगा। और ये सेकंड नंबर पे दिया कि पर्सनल इंटरव्यू और वाइवा वोसे और प्रेजेंटेशन थर्टी, मतलब थर्टी मार्क्स का जो है आपका ये पर्सनल इंटरव्यू या फिर वाइवा वोसे या फिर प्रेजेंटेशन का रहेगा। और बाकी आपके टेस्ट जो का जो है मतलब टोटल का देखा जाए तो सेवेंटी परसेंट आपका वो रहेगा, ठीक है। मतलब सेवेंटी परसेंट सेवेंटी बोल एक तरह से बोल सकते हो कि सेवेंटी और थर्टी, तो ओवरऑल आपका जो है हंड्रेड यहाँ पे जैसा कि टोटल मार्क्स की यदि बात करें तो हंड्रेड मार्क्स का ये पूरा आपका एग्जाम है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे सेकंड नंबर पे देखें कि apply applying against available seats in subjects which shall be filled by candidates not appeared in WRET और कॉल्ड व्रेट एग्जाम्प्टेड कैटेगरी। मतलब जिन लोगों को जो मतलब एंट्रेंस एग्जामिनेशन से एग्जाम्प्टेड है, जैसा कि ऑलरेडी हम लोग ऊपर जो एक्सप्लेन कर चुके हैं कौन कौन जो है एलिजिबल है, तो उनके केस में जो है क्या होना है, किस तरह से ये उनका मतलब सिलेक्शन या बोल सकते हो कि जो एग्जाम का पैटर्न है क्या रहेगा। तो फर्स्ट इसमें दिया है कि पर्सनल इंटरव्यू और वाइवा वोसे जो है ट्वेंटी मार्क्स ट्वेंटी का रहेगा। फिर बी जो है रिसर्च प्रपोजल प्रेजेंटेशन थर्टी का रहेगा। और सी जैसा दिया है कि score of U G C NET J R F U G C U G C C S I R NET including J R F और स्लेट और GATE including teacher fellowship holders weightage fifty percent of normalised score, ठीक है। मैक्सिमम जो है फिफ्टी मार्क्स इसमें से दिया जाएगा।
अब डी में दिया है दोस्तों कि for teacher fellowship holder those not having any score and only awarded the fellowship the fifty percent marks will be given as follow, ठीक है। मतलब उनके केस में जो है इस तरह से मार्क्स जो है दिए जाएंगे उनको जो टीचर फेलोशिप होल्डर्स हैं। अब दोस्तों इसमें जैसे कि एकेडमिक बैकग्राउंड की बात किया गया है कि फॉर टेंथ में जो है आपका जैसे फाइव आपको जो है five for more than seventy five percent, यदि आपका जो है मतलब हाई स्कूल में जो है आपका सेवेंटी फाइव परसेंट से ज़्यादा मार्क्स है देन आपको फाइव मार्क्स प्रोवाइड करे जा, करे जाएंगे। सेवेंटी फाइव परसेंट से सिक्सटी परसेंट के बीच में है तो थ्री मार्क्स, और टू मार्क्स जो है लेस देन सिक्सटी परसेंट है देन आपको प्रोवाइड किया जाएगा। वैसे ही जो है ये ट्वेल्थ का, ग्रेजुएशन का और पीजी का भी दिया हुआ है, ठीक है। अब दोस्तों आगे हम लोग देखें कि ये सेकंड नंबर पे बहुत इंपॉर्टेंट ये दिया हुआ है कि final merit list of the applicants belonging to both the categories that is rate and rate exempted will be prepared separately for each subject, ठीक है। मतलब फाइनल मेरिट लिस्ट जो बनाई जाएगी ये जो लोग भी जो है रेट में आ, रेट कैटेगरी में आ रहे हैं या फिर रेट एग्जम्प्टेड की बात करें तो उस कैटेगरी में आ रहे हैं, तो उन दोनों का जो है सब्जेक्ट वाइज जो है सेपरेटली जो है ये मेरिट बनाई जाएगी। फिर दे रहा है कि the overall marks the overall marks for preparing such merit will be hundred, और जो मेरिट बनाई जाएगी इसके लिए जो ओवरऑल मार्क्स जो रहेगा वो हंड्रेड मार्क्स का रहेगा, ठीक है। अब दोस्तों ये थोड़ा सा यहाँ पे शॉर्ट लिस्टिंग वगैरह के बारे में दिया है, आप इसको जो है एक बार थोड़ा सा पढ़ लेना। अब जो और इम्पोर्टेंट जो डेट वगैरह की बात हम लोग कर लें दोस्तों कि डेट जो है कब तक है इसकी, तो हाँ डेट यहाँ पे आप देख सकते हो। एक तो फ़ी की पहले बात कर लें हम लोग कि the applicant desirous of appearing in rate or rate exempted category shall pay the fee of thousand rupees in case of general or OBC and 500 in case of SC or ST or PWD category and shall be paid through online mode uh, only during the process of registration. कहने का मतलब कि दोस्तों आपको जो है थाउजेंड रुपीज़ का जो है यहाँ पे जो है फ़ी थाउजेंड रुपीज़ लगना है यदि आप जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी में हो, और फाइव हंड्रेड लगना है यदि आप एससी या एसटी या पीडब्ल्यूडी कैटेगरी में हो तब, ठीक है। और साथ साथ जो है जो रजिस्ट्रेशन मतलब आ, कहने का मतलब कि जो मोड ऑफ पेमेंट की बात करें तो ये ऑनलाइन मोड में ही पेमेंट होगा, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट डेट की बात कर ले दोस्तों, यहाँ पे start of online application process की बात करें तो ये चौदह एक दो हज़ार उन्नीस से जो है स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। और क्लोजिंग डेट की यदि बात करें ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की लास्ट डेट तो आठ दो दो हज़ार उन्नीस है, ठीक है। अब जो है एडमिट कार्ड जो है डाउनलोड आप कब कर सकते हो तो अट्ठारह दो दो हज़ार उन्नीस को। और ये विश्वविद्यालय रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट जो ब्रेस ये रेट जो है फॉर PhD प्रोग्राम जो होना है ये चौबीस दो दो हज़ार उन्नीस को, मतलब चौबीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस संडे को जो है दस बजे होना है, ठीक है। अब डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट की बात करें हम लोग तो ये पाँच मार्च दो हज़ार उन्नीस को जो है रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया जाएगा। अब सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म की बात करें दोस्तों तो इसके बारे में थोड़ा सा आप पढ़ लेना, ठीक है, बिकॉज यदि हम लोग इसके बारे में एक्सप्लेन करेंगे तो काफ़ी जो है टाइम चला जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे टेस्ट सेंटर की बात करें कि टेस्ट सेंटर आखिर कहाँ रहेगा। दोस्तों बहुत सारे फ्रेंड्स जो है हमेशा पूछते रहते हैं कि सर इस एग्जाम का जो है टेस्ट सेंटर कहाँ रहेगा। तो दोस्तों इसके बारे में बता दूं आपको तो कि जैसा दिया है कि द विश्वविद्यालय research entrance test shall be conducted at Guru Ghasidas Vishwavidyalaya Bilaspur only on ये जो है चौबीस दो दो हज़ार उन्नीस को जो है संडे को दस बजे से जो है जो गुरु घासीदास विश्वविद्यालय बिलासपुर है उसी वहीं पे जो है ये एग्ज़ाम कंडक्ट होना है। अब method of answering the test की बात करें तो दोस्तों किस तरह से ये एंट्रेंस टेस्ट देना है आप इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेना, यहाँ पे क्लियर सारी चीज़ें दिया हुआ है, ठीक है। अब दोस्तों आगे हम लोग बात कर लें कुछ यदि इंपॉर्टेंट हो तो इम्पोर्टेंट तो ऐसा सब है दोस्तों, आप लोग इसको पढ़ लेना, बट ये है कि जो मेरे अकॉर्डिंग इम्पोर्टेंट लग रहा है मैं उसको ज़रूर से इसमें एक्सप्लेन कर दे रहा हूँ दोस्तों। हाँ, यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट दिया है, जैसे आप देख सकते हो कि आ, ये फोर्टीन नंबर पे करके दिया है एक्स आई बी जो है, विश्वविद्यालय research entrance test will be conducted in English medium only except for Hindi subject, ठीक है। मतलब हिंदी सब्जेक्ट को छोड़ करके जो एंट्रेंस एग्जाम होने वाला है वो इंग्लिश मीडियम में होगा, ठीक है। और फेलोशिप दोस्तों, जैसा कि मैंने शुरू में ही आपको बता दिया था कि फेलोशिप की यदि बात करें हम लोग तो जैसा दिया है दोस्तों बहुत ही ये इंपॉर्टेंट है आप सभी लोगों के लिए जो लोग भी नेट जे आर एफ क्वालिफाई नहीं है, कि all the eligible full time research scholars of university teaching departments admitted through rate and not getting any financial assistance from any assistance from any funding agency will be entitled for fellowship of rupees eight thousand per month, ठीक है। मतलब ऐसे कैंडिडेट जिनको जो है कोई फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है किसी फंडिंग एजेंसी से नहीं मिल रहा है और जो लोग जो है रेट के थ्रू जो है मतलब कि विश्वविद्यालय रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट के थ्रू जो है एडमिशन लेंगे उनको जो है एट थाउजेंड पर मंथ जो है दिया जाएगा, ठीक है। और साथ साथ जो है कंटिजेंसी की यदि बात करें हम लोग तो ये जो है टेन थाउजेंड पर ईयर जो है साइंस या इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स को जो है प्रोवाइड किया जाएगा। और यदि आप जो है ह्यूमैनिटीज़ एंड सोशल साइंस में हो तो एज पर यूजीसी नॉर्म्स या यूनिवर्सिटी PhD ऑर्डिनेंस और रेगुलेशन के अकॉर्डिंग जो है उनको एट थाउजेंड पर पर ईयर जो है आ, ये आपका जो है कंटिजेंसी प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो ये बात हो गई दोस्तों। अब जो है रिजल्ट की बात करें हम लोग तो ये जो है रिजल्ट जो है रेट का रिजल्ट मतलब कि जो है रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट होना है, इसका जो है result W W W dot G G U dot A C dot in पे जो है ये यहाँ पे आप देख सकोगे, ठीक है। और अब दोस्तों यहाँ पे फ़ी स्ट्रक्चर की बात किया गया है कि fee structure of PhD course will be as follow, ठीक है। फॉर साइंस एंड इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी स्टूडेंट्स सब्जेक्ट्स के लिए जो यहाँ पे दिया हुआ है पहले, ठीक है, इसको <coughs> इसको आप देख सकते हो। और इसके बाद दोस्तों यहाँ पे दिया है कि for other than science and engineering और टेक्नोलॉजी सब्जेक्ट्स, ठीक है, तो उनके लिए ये फी स्ट्रक्चर है। तो दोस्तों इस तरह से जो है उम्मीद करता हूँ कि आज का वीडियो जो है आप सभी लोगों के लिए काफ़ी यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। यदि आपको आज का वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो चाहे तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के लिए ऑलरेडी मैंने जो है ऊपर बता चुका है कैसे आप सब्सक्राइब हमारे चैनल को कर सकते हो। और दोस्तों इस तरह के वीडियो जो है अक्सर एमफिल या फिर PhD से रिलेटेड जो है एडमिशन से रिलेटेड मैं वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ, या फिर कोई नेट के नेट का स्लेट का या फिर सेट का जो है फॉर्म जो आता है उससे रिलेटेड वीडियोस अपलोड करता हूँ। नेट की प्रिपरेशन से रिलेटेड जो है टिप्स एंड ट्रिक्स ट्रिक्स से रिलेटेड जो है वीडियोस अपलोड करते हैं। साथ साथ जो है यदि आप एनवायरमेंटल साइंस में जो है नेट की प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर अदर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो जहाँ पे एनवायरमेंटल साइंस के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो दोस्तों उन सभी लोगों के लिए जो है हमारे एनवायरमेंटल साइंस के वीडियोज़ जो हैं ऑलरेडी जो है कुछ यूट्यूब पे अपलोड है, उनको आप देख सकते हो, काफ़ी आपके लिए यूज़फुल हो सकते हैं। और इन फ्यूचर भी कोशिश रहेगी हमारी कि एनवायरनमेंट से भी रिलेटेड जो है वीडियोस अपलोड करें, जिससे कि आपको बेनिफिट हो सके। तो दोस्तों इतना पेशेंसफुली आप लोगों ने आज का वीडियो वॉच किया, उसके लिए thank you so much, thank you so much friends.